और अब हमें नीचे का गेरा बनाना है तो इसको अभी हम साइड में रखते हैं गेरा हम दो रंग से बनाएंगे तो अठारा फंदा हम डाल लेंगे तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा शोला सत्रा और अठारा अठारा फंदा डाल लेंगे उल्टा उल्टा बुढ़ना है यानि आगे से भी सभी फंदे उल्टे और पीछे से भी सभी फंदे उल्टे उल्टे फंदो की हम पाँच धारिया बनाएंगे तो तीन धारी सामने से आएगा और दो धारी पीछे से पांच लाइन हमने उल्टे उल्टा बुना आगे से और पीछे से दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुना तो तीन लाइन आगे से आएगा और दू लाइन पीछे से अब हम यह हमारा रॉंग साइड है तो अब इसमें हम दूसरे रंग का उन लगाएंगे दो फंदा हम इसी रंग से बुणनेंगे और दो फंदे के बाद हम दूसरा कलर लगाएंगे और सबी फंदे उल्टे बुणनेंगे लास्ट के दो फंदो को छोड़के लास्ट के दो फंदे हम लास्ट के हम दो फंदा छोड़ देंगे और यहीं से हम टर्न कर लेंगे अब सफेद बुने हुए सबी फंदे हम उल्टा बुन लेंगे और लास्ट के जो दो फंदे हमने छोड़े थे हमने दोनों तरफ दो दो फंदे छोड़े थे तो शुरुआत के दो फंदे हम वापस गुलाबी रंके उनसे उल्टा बुनेंगे और अब हम तीसरा लाइन गुलाबी रंके उनसे बुनेंगे पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और सबी फंदे उल्टे बुनेंगे और अब की दो फंदे और छोड़ देंगे हमने जो सफेद रंके उनसे बुना था उसमें से भी दो फंदे छोड़ देंगे और यहीं से हम टर्न कर जाएंगे और अब सारे फंदे उल्टा बुलने गए और फिर दो फंदा पहला फंदा स्लिप करेंगे अगला फंदा गुलाबी रंके उनसे उल्टा अब देखिए साने से एक सीधे फंदे की लाइन आई है फिर गुलाबी फंदे की लाइन है तो अब हम फिर सफेद से हम एक सफेद फंदे की लाइन आई है फिर एक गुलाबी फंदे की तो अब हम सफेद रंके उनसे बुनेंगे और सबी फंदे उल्टे बुनते जाएंगे और फिर हम गुलाबी रंग से बुने हुए दो फंदे भी छोड़ देंगे अब इस समय हमारे पास इस साइड में छे फंदे हो गया है अब यही से हम टर्न कर लेंगे और सबी फंदे उल्टे बुनेंगे यहां सफेद तक सबी फंदे उल्टे बुनेंगे और लास्ट के दो फंदे हमें गुलाबी रंग के उनसे बुनने होंगे यह हमारा बार्डर बन रहा है तो लास्ट के दो फंदे गुलाबी रंगे उनसे अब सबी फंदे गुलाबी रंगे उनसे बुनेंगे और फिर अब दो फंदे छोड़ देंगे तो हर बार हम दो दो फंदे छोड़ते जा रहा हैं देखिए पहले हमने गुलाबी रंग के उनसे हुना था फिर सफेद रंग के उनसे दो फंदा छोड़ा फिर गुलाबी रंग के उनसे दो फंदा फिर सफेद रंग के उनसे और अब हम तो फंद छोड़के और फिर यहीं से टर्न कर लेंगे और सभी फंदा उल्टा बुन लेंगे देखिए हम दो दो लाइन बुनते जा रहा है दो सफेद दो गुलाबी दो सफेद दो गुलाबी तो अब की बार गुलाबी का नंबर है तो शुरुआत के तो दो फंदे हम गुलाबी बुन रहा है पहला फंदा स्लिप कर ले रहा हैं, अगला फंदा गुलाबी रंग्गे। उसके बाद सफेद रंगे उनसे बुनना है, फिर दू फंद अ हमने गुलाबी का छोड़ दिया और फिर यहीं से हम टॉर्ण कर जाएंगे, सबी फंदे उल्टे बुलनेंगे लास्ट के दो फंदों को छोड़के लास्ट के दो फंदे हमें गुलाबी रंगे उनसे बुलने है और अब पहला फंदा स्लिप कर लेंगे अगला फंदा उल्टा उसके बाद चार फंदा गुलाबी रंगे उनसे बुलनेंगे तेन चार और ये दो फंदा हम छोड़ देंगे और यहीं से हम टर्न कर लेंगे और उसके बाद सभी छे फंदे हम गुलाबी रंगे उनसे उल्टा बुलनेंगे अब पहला फंदा स्लिप करेंगे अगला फंदा गुलाबी रंके उन से पुल्टा और फिर दो फंदे हम सफेद रंके उन से पुल्टा बुनेंगे फिर हमने दो फंदा गुलाबी रंग का छोड़ दिया है और यहीं से हम टर्न कर लेंगे और दो फंदा सफेद रंग से उल्टा बुलेंगे और फिर दो फंदा गुलाबी रंग से उल्टा अब यह सारे फंदे हमारे कंप्लेट तो अब गुलाबी रंग के उन से हम छे purity उल्टे अबकी हम गुलाबी रंग के उन से सारे फंदे बुल्टे एक लाइन कम्प्लीट होगा ऐसे ही पांच लाइन हम और बनाएंगे तो खुलाबी रंके उनसे हमें जब एक ये कली कम्प्लीट हो जाएगी तो फिर से हमें यहां से शुरू करना होगा यानि छे लाइन हम फिर से बनाएंगे हमें सीधी की तरफ से तीन लाइन ऐसे आना चाहिए देखिए फ्रेंट्स ये एक कली बन गया है अब फिर हमें दूसरी कली बनाना होगा उसके लिए फिर दो फंदे हम उल्टा बुनेंगे और अब सफेद रंग से सभी फंदे उल्टा बुनेंगे लास्ट के दो फंदो को छोड़के और फिर दो फंदे छोड़के हम यहीं से टर्न कर लेंगे यानि यहां से अब फिर हम डिजाइन बनाना शुरू करते हैं यह हमारी दूसरी कले बन रही है ऐसे ही कुल हम तेरह कली बनाएंगे आस्ट के दो फंदे गुलावी ऐसे ही कुल हम तेरह कली बनाएंगे ऐसे ही हम तेरह कली कंप्लीट कर लेंगे तो जब तेरह हमां कली कंप्लीट करेंगे मान लेजे कि यह तेरह कली है ऐसे हमने बारा कंप्लीट कर लिया है और यह तेरह हमां कंप्लीट है तो हम साइड में यह छे फंदे नहीं बनाएंगे छे लाइन गुलावी फंदो का नहीं बनाएंगे क्योंकि यह घुम के वापस इसमें जुड़ेगा तो क्या करेंगे कि गुलाबी फंदों से सबी फंदे उल्टे बनाते जाएंगे और पीछे वाला फंदा आगे वाले पैसे चढ़ाते चले जाएंगे यह हम तेरावे कली के बारे में बात कर रहे हैं कि जब हमारा ते रहमा करी कम्प्रीट हो जाएगा तब हम ऐसा करेंगे इस वो उतारते चले जाएंगे उल्टा बुनते जाएंगे और पिछला उतारते चले जाएंगे सभी फंदे उतार लेंगे प्योंकि जब आकि ये इसमें सिलेगा तो ये इसके लिए भी ऐसे हो जायागा ऐसा हम ते रहमें करी के साथ करेंगे या तो हमने ये शुरुआत में जब बना लिया है तो हमें लास्ट में नहीं बनाना है जब दोनों तरफ हमें नहीं बनाना होगा बाकी कलियों के दोनों तरफ हमें ऐसा बनाना होगा देखिए फ्रेंट्स ये तेरा कली कम्प्रेट हो गई है हमने यहां से शुरू किया था एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यारा, बारा, तेरा और ये दोनों में कॉमन है तो हम ऐसा बना के तेरा कली बना के हम सिल लेंगे और उसके बाद इस चोली में हमें इसे जॉइंट करना होगा तो हम यहां पर जहां हमने सिलाई किया है इसके सेंटर पार्ट को ऐसे रखेंगे और सिलाई करना शुरू करतेंगे और सिलाई करतेंगे प्रिय्प जाजे इस नहां है करतेंगे जय Dwो झाल झाल